और ऑब्वियस सी बात है, धर्म विशेष के बारे में बोलने में उसको कहीं ना कहीं कतराने की जो एक उसकी आदत है वो सामने आ ही जाती है। जैसे कि इसको लेकर ज़बरदस्ती ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि those nineteen thousand with eight arms and all they can reach anywhere they want, Zarna Garg it is you who has height problem and can't reach anywhere. Your desperate need to be funny is understandable, but it was a pathetic failure, clinging on a Hindu jibe, since your jokes ain't no funny sister. Zarna इसके आगे देवी देवताओं के साथ भारतीयों का मजाक उड़ाते हुए कहती हैं कि उन्नीस हज़ार हिंदू देवी देवता हैं, लेकिन एक भी देवता उस चीज़ के लिए नहीं है जिसकी भारतीयों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जरना आगे कहती हैं कि मेरा मतलब है कि ये एक्स्ट्रा बाजू लेकर क्या करेंगे। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, फूहड़ता का कोई चेहरा नहीं होता, एक पढ़ा लिखा व्यक्ति भी फूहड़ हो सकता है। इस बारे में हम काफ़ी सारे प्रमाण आपको ऑलरेडी दे चुके हैं। और वैसे भी हमारे देश में अभी एक ऐसा वर्ग है जो कि स्टैंड अप कॉमेडी के नाम पर हिंदू देवी देवताओं को, हिंदू मान्यताओं को लगातार टारगेट करता रहता है। और ऑब्वियस सी बात है, धर्म विशेष के बारे में बोलने में उसको कहीं ना कहीं कतराने की जो एक उसकी आदत है वो सामने आ ही जाती है, क्योंकि कोई नहीं चाहता ना कि उसके खिलाफ फतवा निकल जाए या कुछ और हो जाए। ऐसे में हमारे देश में कई सारे कॉमेडियंस हैं जो कि समय समय पर सामने आते ही रहते हैं। ऐसे में एक नया वीडियो है इस समय जो सोशल मीडिया पर खासा वायरल हो रहा है, जिसमें कि एक महिला हिंदू भगवानों के प्रति अपनी एक कहना चाहिए कि एक जो कहते हैं ना, नहीं अच्छा नहीं लगा हमें ये चीज़, भाई भगवान नहीं कर पाए, तो उस एक अपनी संवेदना को व्यक्त करती हुई नजर आ रही हैं। वहीं पर एक और वीडियो में उन्होंने बिंदी को लेकर भी कहा है कि भैया बिंदी जो होती है वो एक लेबल की तरह होती है, बिंदी लगी है मतलब मैं इन लॉज के पास जा रही हूँ, और बिंदी नहीं लगी इसका मतलब है कि मैं छुट्टियाँ मनाने के लिए जा रही हूँ। मतलब बिंदी को इस कदर तक नीचे गिरा दिया गया। कल को तो फिर आप ये जो कलावा हमने बांध के रखा है इसको लेकर भी आप कुछ ऐसी टिप्पणी कर देंगे कि कलावा का मतलब ये होता है और इसका ना लगाओ तो इसका मतलब वो होता है। कई तरह की चीज़ें हैं जो कि इन लोगों के दिमाग में सिर्फ और सिर्फ कॉमेडी करने के नाम पर इस प्रकार से व्याप्त हो चुकी हैं कि आप अगर उन्हें सुनेंगे तो आपको खुद लगेगा कि यार ये लोग कॉमेडी कर रहे हैं, सीरियसली। पूरी घटना भी जरा समझ लेते हैं कि क्या कुछ हुआ है। दरअसल कॉमेडी के नाम पर हिंदू मान्यताओं का मजाक उड़ाना कोई नई बात नहीं रह गई है। अधिकतर स्टैंड अप कॉमेडियंस किसी न किसी तरह से हिंदू धर्म का माहौल उड़ाते नजर आ ही जाते हैं। हाल ही में एक आम Comedian Zarna Garg ने किया है। जरना ने प्राइम वीडियो पर आई अपनी comedy video one in the billion में हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाया। उनकी वीडियो की क्लिप अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस क्लिप में zarna Garg को कहते हुए सुना जा सकता है कि मैं और मेरे पति दोनों हाइट में छोटे हैं, हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हमारा लड़का लंबा हो, लेकिन हिंदुओं में लंबाई देने वाला कोई देवता है ही नहीं। जरना इसके आगे देवी देवताओं के साथ भारतीयों का मजाक उड़ाते हुए कहती हैं कि उन्नीस हज़ार हिंदू देवी देवता हैं, लेकिन एक भी देवता उस चीज़ के लिए नहीं है जिसकी भारतीयों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जरना आगे कहती हैं कि मेरा मतलब है कि ये एक्स्ट्रा बाजू लेकर क्या करेंगे, मतलब कि वो जो हिंदू देवी देवताओं के कई सारे हाथ दिखाए जाते हैं उसको लेकर इनका तात्पर्य था कि ये लोग एक्स्ट्रा बाजू लेकर क्या करेंगे अगर आप कहीं भी अपने हाथ को पहुंचा नहीं पा रहे हो तो।
अब ज़रना के इसी वीडियो को देखने के बाद लोग सोशल मीडिया पर उनके ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि ज़रना अपने आप को कॉमेडियन दिखाने के चक्कर में पहले ही फालतू जोक मारती थी और अब उन्होंने इसके लिए हिंदू देवी देवताओं का मजाक बनाने का सहारा ले लिया है। इतना ही नहीं, इस वीडियो से हिंदू इतने आहत हैं कि प्रदेशों की पुलिस को टैग करने के ज़रना के खिलाफ एफआईआर करने के लिए भी कहा जा रहा है। यूजर्स का यही पूछना है कि आखिर कॉमेडी में तड़का देने के लिए सिर्फ हिंदू देवी देवताओं का ही मजाक क्यों बनाया जाता है। बता दें कि ज़रना न्यूयॉर्क में एक भारतीय प्रवासी हैं। इंस्टा और टिकटॉक जैसे माध्यमों पर वो अपने वीडियोस लगातार शेयर करती रहती हैं। उनकी जिस वीडियो का ये पूरा सारा बवाल हुआ है वो Amazon prime पर 16 मई को ही आया है। इसका नाम Zarna Garg one in a billion है। इस वीडियो में उन्होंने कई और पंच मारकर कॉमेडी करने की कोशिश करी है, जैसा उन्होंने माथे पर लगाई बिंदी को लेकर भी इस वीडियो में एक मजाक उड़ाया, जो कि मैंने आपको शुरुआत में बताया ही था। सोशल मीडिया पर चलकर जरा कुछ रिएक्शंस देख लेते हैं कि पब्लिक इसको लेकर क्या कुछ कह रही है। जैसे कि इसको लेकर जबरदस्ती ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि those 19,000 with 8 arms and all, they can reach anywhere they want. Zarna Garg, it is you who has height problem and can't reach anywhere. Your desperate need to be funny is understandable, but it was a pathetic failure clinging on a Hindu jibe since your jokes ain't no funny sister. इसके ऊपर साइबर हंट्स ने लिखा है कि I would request Gujarat police and UP police to register an FIR on Zarna Garg as well on the promoters of comedy show Prime Video in for mocking Hindu gods. Also Hindu IT cell Rajput Ramesh, please do the needful ASAP. Hindu won't tolerate such mockery on Hindu gods. Uh, Suraj Singh Rajput लिखते हैं, comedian Zarna Garg makes fun of Hindu gods, shameless. After Munawar Faruqui, another comedian insulting our Hindu gods, need to take appropriate action on that Prime Video. इसके साथ उन्होंने कई सारे लोगों को टैग भी किया हुआ है। इस प्रकार से कुछ एक रिएक्शन सामने आए हैं। साथ ही क्रिएटली ने भी इस वीडियो को पोस्ट करते हुए लिखा है, comedian Zarna Garg makes fun of Hindu gods. ये इन्होंने पूरा वीडियो यहाँ पर पोस्ट किया है। इसके ऊपर हम कुछ रिएक्शंस देखें। सबसे पहले रमन लिखते हैं, from last few years continuously I have seen these type of comedians insult our Hindu gods in the name of joke, uh, but uh, heed my point, what if God starts playing pranks on you? Uh, then you cannot imagine the consequences. There's uh, still time to get better. Prince Verma ने लिखा है कि while humor and satire are an integral part of comedy, it's essential to approach sensitive subjects with empathy and respect. Making fun of religious figures can be hurtful to those who have hold uh, them sacred. It's important uh, for comedians and artists to exercise their creativity likewise. Akshay ने यहाँ पर लिखा है कि ये पॉपुलर होने के लिए कुछ भी करते हैं। इस को पूछो 19,000 कौन से हिंदू गॉड्स हैं। If you are very woke, why don't you make fun of Islam and Christianity which have verses like these. अच्छा, इन्होंने कोई सा वर्स लिखा, अगर आपको पढ़ना है तो भैया हम रिट्वीट कर देना, आप जाकर पढ़ सकते हैं। अरुण लिखते हैं यहाँ पर कि reminded me of an old joke we sided to listen and laugh during our college days. This joke was about whose dad is taller amongst a group of primary school kids. I used to follow her on Insta, but later I realized that she is the same uh, shame leftist breed. Make money out of demeaning Hindus on foreign land. Yes, selective outrage is her forte.
Mix. Uh, uh, maybe Prime Video can do a review. Baniya, she uh, should have first prayed to be a woman and not a bull. Uh, जम्मा मार्ग को बेड़ा गर्ग। अच्छा, जन्मा Garg. Uh, could have prayed to other gods of other religions as well. They are waiting to help but waited for a call. The easiest way to get popularity to make fun of any faith. It is uh, further easy to do of Hindu gods because such people don't dare for others, do not popularize them. कलयुग है प्रभु, घोर कलयुग, जिनका मजाक बनना चाहिए वो हमारा मजाक उड़ा रहे हैं। This lady needs to apologize period, and just so that she understandable, the facts are inscribed on temples all over the country uh, dating back thousands of years uh, ago. No one could have audacity to question it. Shortcut these days to become famous. Literally आज की तारीख में ये शॉर्टकट बन चुका है। Who is she? Never watched her anyways and won't ever in the future. She, uh, she, she होना चाहिए भाई साहब। She has insulted the Hindu gods. I don't know what is the need of comedy. Um, her uh, frightening face can make us laugh anyway. तो इस तरह के कुछ एक रिएक्शन सामने आ रहा है और आपको भी अब कॉन्टेक्स्ट समझ में आ ही गया होगा कि यहाँ पर क्या कुछ चल रहा है। लेकिन देखिए, ये बात एक रियलिटी है कि आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि आप जिसका आप कॉमेडी करो, आपको कोई रोक नहीं रहा है, लेकिन आप देखेंगे कि अधिकतर सिनेरियो में किन देवी देवताओं को या किस धर्म को ही लगातार टारगेट किया जाता है। और वो भाई साहब ने जो ट्वीट मैंने आपको पढ़ के बताया तो उन्होंने बहुत सही चीज़ लिखी थी, आप कॉमेडी करिए, लेकिन कई सारी जगह ऐसी सेंसिटिव जगह होती हैं कि जहाँ पर घुसने के पहले आपको खुद भी समझना पड़ेगा कि यार क्या यहाँ पर मेरे को बात करना, क्या इस तरीके से मेरा बात करना सही रहेगा। आप मुझे comment करके बताइए आपका इस बारे में क्या कहना है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।